आज हम बताएंगे पाकिस्तान में मंदिरों को क्यों तोड़ा जा रहा है? वीडियो को एंट तक जरूर देखेगा. भारत में इन दिनों मंदिरों की काफी चर्चा हो रही है. एक वर्थ शोशल मीडिया के जरिये मांग कर रहा है कि जहां जहां मंदिर तोड़े गए हैं, व किस वजह से ताज महल, कुत्ब मिनार जैसी इमारतों पर लेकर विवाद जा ले? इतना ही नहीं, अब पाकिस्तान के मंदिर को लेकर भी विवाद होने लगा और पाकिस्तान में तोड़े गए काफी विरोध भी करता रहता है कई रिपोर्टर्स में बताया है कि अभी तक कितने मंदिरों को तोड़ा गया है तो जानते हैं आजादी के बाद पाकिस्तान के कितने मंदिरों को तोड़ा गया पाकिस्तान में कई मौकों पर मंदिरों को निशाना बनाया गया आजादी के बाद से पाकिस्तान में धर्म अधारित ग्रेणा चरम पर है जिस वजह से अभी तक हजारों मंदिरों को निशाना बनाया जा चुका हाली में पाकिस्तान में एक मंदिर को निशाना बनाया गया था और तोड़ फोड़ भी की ग जहां पूजा की जा रही है और कई रिपोर्ट्स में मंदिरों के हाला काफी खराब माने जा रही है कई मौकों पर मंदिरों को निशाना बनाया गया है कहा जाता है कि भारत में हुए बाबरी विद्वन्स के वक्वी पाकिस्तान में हजारों मंदिरों को निशाना बनाया गया बता दें कि All Pakistan Hindu Rights Movement में एक सर्वे के अनुसार साल 1947 में जब भारत पाकिस्तान अलग हुए तो पाकिस्तान के हिस्से में 428 मंदिर मौजूद है। मगर 1990 के बार इनने 408 मंदिरों को रेस्टरांट, गोटेल, दफ्तर, सरकारी स्कूल या मदर्से में तब्दील कर दिया गया। इस सर्वे के अनुसार अलग संक्योंकों की फूजा वाले 1.35 लाग एकर जमीन सरकार ने इवैक्यूई प्रॉपर्टी ट्रस्ट बोर्ड को लीस पर दे दे। इनमें हिंदू, सिक और इसाई धर्म स्थलों की समीन है। बतादे की पाकिस्तान में मौझूर काली बाडी मंदिर को दारा इसमाइल खान ने खरीद कर ताज होटल में तब्दिल कर दिया। बताया जाता है कि पक्तून्वा के बन्नु जिले में एक हिंदू मंदिर था और अब उसमें मिठाई की दुकान खोल दी गई। वहीं कोहाट के शिम मंदिर में स्कूल खोल दिया गया है और कई मंदिरों को स्कूल, होटल और दुकानों में तब्दिल कर दिया गया है। हैरानी की बात यह हैं कि सिर्फ 20 हिंदू मंदिर में ही पूजा हो रही है। रिपोर्ट्स के अनुसार पाकिस्तान के सिंदु शेतर में सबसे ज़्यादा मंदिर है जहां 11 मंदिर है इसके अलावा पंजाब में 4, बलुचिस्तान में 3 और खाइबर पक्तिम्मा में 4 मंदिर है